एक तरफ Bihar में राजनीतिक सरगर्मी, वहीं दूसरी तरफ कहा यह जा रहा है कि Bihar में राजनीतिक माहौल बदलने के बाद अब बाहुबलियों की भी देखरेख होने लगी है। तो वहीं आपको बता दें कि जहां इस बात को लेकर के चर्चा शुरू हो गई है कि एक तरफ आनंद मोहन को नीतीश कुमार का सपोर्ट प्राप्त है, तो वहीं दूसरी तरफ ललन सिंह जो कि जदयू के खेमे में हैं, तीसरी तरफ आरजेडी अनंत सिंह को काफ़ी सपोर्ट करती है, उनकी पत्नी आरजेडी से एमएलए भी हैं। लेकिन जो सूचनाएं आ रही हैं वो सूचना बेऊर जेल से आ रही है। बेऊर जेल में अनंत सिंह सजा काट रहे हैं और बेऊ, बेऊर जेल में अचानक से माहौल गड़बड़ा गया है। Bihar के बेऊर, बेऊर जेल में बंद बाहुबली नेता अनंत सिंह की मौजूदगी में उनके समर्थक किसी बात को लेकर के आपस में भिड़ गए। विवाद इतना बढ़ गया कि जेल की घंटी बजानी पड़ी। इसके बाद मौके पर वरीय अधिकारियों को संभालने के लिए पहुंचना पड़ा। लेकिन आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के जो, अ, मामला सामने आ रहा है उसमें बताया तो यही जा रहा है कि हालात फिलहाल काबू में है, लेकिन यह मामला और ज़्यादा गर्मा सकता है क्योंकि मामला अनंत सिंह से जुड़ा हुआ है और जानकार बता रहे हैं, अनंत सिंह के समर्थक बता रहे हैं कि ऐसी घटना घटी है जिसमें अनंत सिंह की जान को भी खतरा है। आपको बता दें कि आनन फानन में जेलर, उप जेलर और अन्य जेल कर्मी पहुंचे। जेल के अंदर अफरा तफरी का माहौल बन गया था। कई वरीय अधिकारी बेऊर जेल पहुंचकर स्थिति को संभालने में जुटे थे। सभी कैदियों को उनके बैरक में जाने की सूचना दी गई थी। फिलहाल कहा जा रहा है कि हालात काबू में हैं और इस घटना के बाद लगातार अब मॉनिटरिंग हो रही है। आज ही सुबह ये घटना घटी है। हालांकि इस घटना में हल्की फुल्की मारपीट की बात कही जा रही है, लेकिन इन सब बातों के सामने बताया जा रहा है कि ये घटना जब आज सुबह हुई तो अनंत सिंह वहां मौजूद थे और अनंत सिंह के समर्थकों के बीच मारपीट हुई थी। मामले पर जेल प्रशासन ने ये कहा है कि जेल, की, इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं हुई है जिसको बताया जा सके और न ही कोई माहौल खराब हुआ है। मामले को लेकर पुलिस अनुमंडल पदाधिकारी विक्रम सिंघाल ने बताया कि फिलहाल उन्हें इस मामले में कोई विशेष जानकारी नहीं है। वह इस जेल के अधिकारियों और बेऊर थाने में बातचीत कर रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि अनंत सिंह के समर्थक जो बाहर हैं वो काफ़ी डरे हुए हैं और बार-बार वो ये बात कह रहे हैं कि अनंत सिंह के जान को खतरा है, इसलिए उन्हें विशेष सुरक्षा मुहैया कराया जाए। आपको बता दें कि लगातार जिस तरह की चर्चाएं चल रही हैं वो साफ बता रही हैं कि कहीं ना कहीं 2024 चुनाव आने से पहले राजनीतिक माहौल गर्म है और इसी को लेकर के अनंत सिंह के साथ और उनके समर्थकों के साथ झड़प हो सकती है। आपको बता दें कि अगर एक निजी, अ, चैनल की बात माने तो जेल के अंदर जो भिड़ंत हुई थी उसकी बात पुलिस छुपा रही है। हालांकि भीतर में मारपीट काफ़ी ब-, बड़ी मात्रा में हुई है। जब पगली घंटी बजाने की ज़रूरत महसूस हुई तो इसका मतलब है कि मामला आउट ऑफ कंट्रोल था, लेकिन पुलिस का कहना है कि सब कुछ नियंत्रण में है। क्या होगा इसके बाद, जैसे ही कोई सूचना आती है या जेल प्रशासन द्वारा रिपोर्ट जारी किया जाता है, हम फिर आपसे जुड़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।